हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और ज़बरदस्त बहुत ही शानदार वीडियो में। और इस वीडियो में हम आपको एक पचास रुपये वाला शेयर बताने वाले हैं जो आज दस परसेंट की तेज़ी के साथ हमें दिख रहा है मार्केट में ट्रेड होता हुआ, और बहुत ही शानदार इसका बिजनेस मॉडल होने वाला है। और देखिए ये कंपनी हम क्यों बता रहे हैं, इसका एक कारण है, और वो कारण ये है कि देखिए फास्टेस्ट ग्रोइंग कंपनी है ये, और second largest and only profitable company है अपने सेगमेंट में। तो अकेली ही ये कंपनी है जो प्रॉफिटेबल है और फास्टेस्ट ग्रोइंग कंपनी है। तो इससे बढ़िया कंपनी इस सेगमेंट में नहीं मिलने वाली, और बहुत ही शानदार इसका बिजनेस मॉडल होने वाला है। कंपनी है सिर्फ आठ हज़ार सात सौ उन्यासी करोड़ की और पचास का करंट प्राइस है। इस पर पहले भी हम वीडियो बना चुके हैं। स्टॉक का पी थोड़ा सा महंगा है अड़सठ का, और एक रुपये पचहत्तर पैसे की इसकी बुक वैल्यू है। एक छोटा सा डिविडेंड भी कंपनी हमें देते हुए दिखाई देती है, लेकिन आर ओ ई और आर ओ सी देखिए बहुत ही शानदार है, पचास परसेंट से ऊपर बने हुए हैं दोनों ही। तो जानेंगे ये कौन सी कंपनी है, क्या करती है और क्या इसका फ्यूचर होने वाला है। लेकिन उससे पहले कहना चाहेंगे, देखिए यार तीन हज़ार सब्सक्राइबर करा दीजिए, बहुत ही जल्द होने वाले हैं, तो इसको जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिलती रहती हैं। और देखिए कंपनी के अगर कॉन्ज और प्रोज की बात करें तो कॉन्ज में कुछ भी नहीं है, बुक वैल्यू से अट्ठाईस गुना ऊपर ट्रेड कर रहा है, बस ये एक दिखता है कॉन्ज में, क्योंकि जब कंपनी अच्छे प्रॉफिट करती है तो ये हो ही जाता है। लेकिन देखिए ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री कंपनी है और कंपनी के ऊपर कोई कर्जा है नहीं, और एक गुड क्वार्टर की इससे हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। पाँच साल का सी ए जी आर देखें तो लगभग चालीस परसेंट का है। तीन साल का अगर हम रिटर्न देखें इक्विटी पर रिटर्न, तो ये अड़तालीस परसेंट से ऊपर का बना हुआ है। कंपनी ने एक हेल्दी डिविडेंड पे आउट भी बनाया हुआ है अट्ठारह दशमलव चार परसेंट का, और डेबिटर डेज को भी अपने इम्प्रूव किया है, एक सौ तीन से सेवेंटी नाइन पर ये लेकर आ गए हैं। अपने सेगमेंट की मार्केट लीडर है ये कंपनी, और पेयर कंपैरिजन अगर देखेंगे आप तो ये देखिए नंबर वन पर भी है ये एज ट्रिप प्लानर कंपनी का नाम है। इसके बाद आती है थॉमस कुक, जिसका देखिए अगर हम मार्केट कैप देखें तो सिर्फ तीन हज़ार तीन सौ ग्यारह करोड़ का है, मतलब हमारी जो कंपनी है इससे आधा भी नहीं है ये सेकंड नंबर पर होने के बावजूद। तो कितनी अच्छी कंपनी है हमारी, कितनी बड़ी कंपनी है ये आप देख ही सकते हैं। फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा का मोनोपोली है इसका अपने सेगमेंट में। और देखिए अगर हम सेल्स की बात करें तो सेल्स हम देखेंगे जून में दो हज़ार बीस में चार करोड़ की थी और ये क्वार्टरली सेल्स है, और बाईस में हो गई है देखिए एक सौ चार करोड़ की, बहुत शानदार, चार से एक सौ चार करोड़ पहुंच गई है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो तीन करोड़ का नेट प्रॉफिट था, इकतीस करोड़ का हो गया है, दस गुना हो गया है। बात करें देखिए कंपाउंडिंग सेल्स ग्रोथ की तो तीन साल में बत्तीस परसेंट से बढ़ी है, इस साल अड़सठ परसेंट से। और प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो पिछले दस सालों से ही पचपन परसेंट का प्रॉफिट ग्रोथ कंपनी ने बनाया हुआ है। सी ए जी आर देखें तो बयालीस परसेंट से बढ़ रहा है। और इक्विटी पर रिटर्न देखिए आप, आर ओ ई देखिए हमेशा ही चालीस से ऊपर रहा है, पिछले दस सालों में भी पैंतालीस परसेंट से रहा है ये। बात करें कंपनी के कर्जे की और रिजर्व की तो रिजर्व है दो सौ इकसठ करोड़ के और कर्जा है सिर्फ इक्कीस करोड़ का, बहुत छोटा सा एक कर्जा है। और अगर हम इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो बहुत शानदार दिखाई देता है। देखिए लगभग पिचहत्तर परसेंट promoters के पास है, एफ I I के पास ढाई परसेंट और ढाई परसेंट लगभग डी I I के पास और पब्लिक के पास है सिर्फ और सिर्फ बीस परसेंट। तो इन फ्यूचर देखिए कंपनी बहुत शानदार ग्रोथ हमें ये दिखा सकती है। आज भी बहुत अच्छा रिटर्न दे रही है। अगर किसी ने कर लिया होता तो भी दस परसेंट का सीधा सीधा एक ही दिन में रिटर्न उसे मिल रहा होता। तो दोस्तों ये जो शेयर हमने बताया देखिए सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ये वीडियो है। अगर आप इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो अपने रिस्क पर कीजिएगा, ठीक है। और अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से एक बार एडवाइस ज़रूर ले लें, तभी कीजिएगा इसमें इन्वेस्ट। तो दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।